Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे सेफीक्सिम एंटीबायोटिक DRUG के बारे में। तो हम जानेंगे उसके बेसिक USE के बारे में और करेंगे डिटेल फार्माकोलॉजिकल स्टडी, जिसके अंदर हम सीखने वाले हैं उसके डोज के बारे में, उसके अलग-अलग डोजेस फॉर्म्स के बारे में कि जो टैबलेट भी अवेलेबल है एज वेल एज उसका सस्पेंशन भी अवेलेबल है, फिर कौन से डोज के अंदर ये मेडिकेशन दिए जाते हैं, उसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या होते हैं और कॉन्ट्रा इंडिकेशंस एंड वार्निंग्स वगैरह के बारे में भी हम जानेंगे डिटेल में। तो expert LECTURE by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being one lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series, VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड करिए Android application Google Play Store पर से। iPhone यूज़र है तो ऐप स्टोर पर से डाउनलोड करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब समझिए सेफीक्सिम के बारे में। तो सेफीक्सिम सबसे पहले क्या है वो समझिए। तो cefixime is an antibiotic drug from medicine class called cephalosporin. कि फार्माकोलॉजी के अंदर बहुत सारे अलग अलग क्लास के मेडिकेशंस होते हैं, उसमें से सेफीक्सिम जो है वो एंटीबायोटिक है और एंटीबायोटिक में भी जो सेफालोस्पोरिन एंटीबायोटिक्स कहे जाते हैं ये है सेफीक्सिम। फिर सेफ-, सेफालोस्पोरिन में भी हम उसकी जनरेशन देखें तो सेफालोस्पोरिन के जो फार्माकोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में वो थर्ड जनरेशन सेफालोस्पोरिन कहा जाता है। And it work by fighting and kill the bacteria, मतलब कि बैक्टीरिया को जो है वो किल करता है और इसकी जो इफेक्ट हम कहें तो एंटीबैक्टीरियल इफेक्ट रहेगी आपकी बॉडी के ऊपर। And cefixime is use to treat the many different type of infections cause by bacteria, कि बैक्टीरिया के कारण होने वाले जो अलग-अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शन है उसके इलाज में ये सेफीक्सिम जो है वो USE किया जाता है। And available as a tablet and suspension. कि आप देखो उसके डोजेस फॉर्म तो सेफीक्सिम के टैबलेट्स अवेलेबल है कि जिसकी स्ट्रेंथ रहती है 200 मिलीग्राम और साथों साथ उसके सस्पेंशन भी अवेलेबल है कि जो पेशेंट ओरली जो है वो USE करता है। तो अब जानते हैं उसके डोजेस फॉर्म्स के बारे में। तो अभी जैसे मैंने आपको बताया कि सेफिक्स 200 करके सेफिक्सिम्स के टैबलेट अवेलेबल है। उसके अलावा सेफीक्सिम का ओरल सस्पेंशन अवेलेबल की जो स्पेशली पीडियाट्रिक पेशेंट्स के लिए, छोटे बच्चों के लिए है। इवन आप यहाँ पे भी देखोगे कि for paediatric use only with sterile water for reconstitution, कि उसके साथ स्टराइल वाटर भी दिया जाता है। और ये वाला सेफीक्सिम ओरल सस्पेंशन है एज पर आईपी कि फॉर पीडियाट्रिक USE ओनली, कि छोटे बच्चों के लिए ही यह सिर्फ जो है वो USE किया जाता है। उसका हम कंटेंट देखें तो कंटेंट के अंदर जो रहता है 60 ग्राम पर थर्टी एम एल कि थर्टी एम एल समझो कि आप कंटेंट लेते हैं तो उसके अंदर इक्विवेलेंट तो रहता है सिक्सटी ग्राम जितना मेडिकेशन। अगर आप समझो कि पंद्रह एम एल लेते हैं तो उसके अंदर रहेगा आठ ग्राम जितना। तो उस तरह से उसका प्रॉपर डोजेस जो है वो आप तैयार कर सकते हैं बाय यूजिंग this detail. तो यहाँ पे खास ज़रूरी है कि जो प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है ये, तो सेफिक्सिम के अंदर आप देखो तो उसके कंटेनर के ऊपर आपको ये देखने को मिलेगा ये लाल कलर का लकीर कि जिसको हम कहते हैं रेड लाइन। तो जो रेड लाइंस होते हैं किसी भी पैकेजिंग के ऊपर मेडिसिन के, तो उसका मतलब ये होता है कि ये प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन और खासकर एंटीबायोटिक्स है। तो कुछ दवाइयाँ की एंटीबायोटिक की पत्ती पर एक खड़ी लाल लकीर होती है, इसका अर्थ यह होता है कि इन दवाइयों को केवल डॉक्टर के सलाह के अनुसार ही लेना चाहिए, हमेशा डॉक्टर द्वारा बताया गया दवाई का पूरा कोर्स ले। तो लाल लकीर ज़रूर से देखे और जिम्मेदार बने। ऐसे गवर्नमेंट भी कैंपेन्स चलाती है कि जिससे कोई इस टाइप के मेडिसिन्स का मिसयूज़ ना करे। तो ये टैबलेट के ऊपर देखा, उसी तरह से देखो ये लाल लकीर आपको सस्पेंशन पे भी देखने को मिलेंगी एंड ऑल्सो ये वाला दूसरा सस्पेंशन। तो जितने भी अलग-अलग उसके मार्केटेड फॉर्मुलेशंस होते हैं सभी के पैकिंग कंटेनर के ऊपर ये रेड लाइन आपको देखने को मिलेगी जिसको लाल लकीर कहते हैं। तो प्रॉपर डॉक्टर के सलाह के साथ ही उसको यूज़ करना चाहिए, because ये प्रिस्क्रिप्शन ओनली मेडिकेशन से आर एक्स सभी के ऊपर लिखा हुआ आपको ये देखने को मिलेगा कि आर एक्स का जो मतलब होता है कि प्रॉपर हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स के जो प्रिस्क्रिप्शन एज वेल एज उनके सुपरविजन में ही ये मेडिकेशंस को यूज़ करनी चाहिए। तो अब समझ लेते हैं सेफिक्सिम्स के बेसिक यूज़। तो cefixime is use to treat the certain infections caused by bacteria, कि बैक्टीरिया के कारण होने वाले बहुत सारे अलग-अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए सेफिक्सिम यूज़ होता है, जैसे कि ब्रोंकाइटिस। ब्रोंकाइटिस मतलब कि जो ब्रोंकाइज होती है उसका जो इन्फ्लेमेशन होता है, ब्रोंकाइटिस के अंदर जो इन्फ्लेमेशन होता है जिसके कारण ये जो नॉर्मल ब्रोंकाइज जो है के कंपेयर में ब्रोंकाइटिस के अंदर ये नैरो हो जाती है काफ़ी, कि जो ब्रोंकाई का अंदर का जो डायमीटर होता है वो यहाँ पे समझो कि इस टाइप का डायमीटर है, तो ब्रोंकाइटिस के अंदर ये डायमीटर ऐसा छोटा हो जाता है जिसके कारण एयरवे पास होने में काफ़ी डिफिकल्टी होती है। ब्रीथिंग जो आप करते हैं तो जो लंग्स तक एयर पहुंचती है वो अच्छे से नहीं पहुंच पाते, जिसके कारण ब्रीथिंग डिफिकल्टी होते हैं, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ जैसे सिम्टम्स डेवलप होते हैं। तो ब्रोंकाइटिस के जो सिम्टम्स है उसको ट्रीट करने के लिए, because ये एक टाइप का बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, तो जो बैक्टीरिया के कारण आपको ब्रोंकाइटिस हुआ है उनकी ग्रोथ कम करने के लिए, उनको किल करके आपकी बॉडी को ट्रीट करने के लिए ये सेफिक्सिम यूज़ किया जाता है ब्रोंकाइटिस के अंदर। फिर बात करें गोनोरिया की, जो एक टाइप के सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीज़ है, उसके ट्रीटमेंट में भी सेफिक्सिम यूज़ की जाती है। फिर इन्फेक्शन ऑफ द ईयर्स, क्या आपको पता कि कई बार जो ईयर का जो पोर्शन होता है वहाँ पे इन्फेक्शन हो जाता है, तो उसको ट्रीट करने के लिए भी सेफिक्सिम यूज़ होता है। फिर बात करें थ्रॉट की, तो जो हमारा थ्रॉट होता है, यहाँ पे देखो आप कि जो थ्रॉट के अंदर इस तरह के जो इन्फेक्शंस होते हैं, सॉर थ्रॉट वगैरह हो जाते हैं, उसको ट्रीट करने के लिए भी यूज़ करते हैं। फिर इन्फेक्शन ऑफ द टॉन्सिल्स, यहाँ पे आप देखो कि मैं जो यहाँ पे राउंड कर रहा हूँ कि ये वाला एक लेफ्ट साइड और एक समझो कि राइट साइड का हम देखें तो दोनों ये जो है आप देख सकते हैं, टी लिख रहा हूँ मैं, तो टी फॉर आप समझ लो टॉन्सिल्स। तो जो इन्फेक्शंस होते हैं टॉन्सिल्स के, उसको भी ट्रीट करने के लिए सेफिक्सिम यूज़ किया जाता है। And urinary tract infections, urinary tract infection कि समझो कि दूसरे एंटीबायोटिक्स यूटीआई के अंदर काम नहीं कर रहे हैं, कि सिप्रोफ्लॉक्सासिन है, नॉरफ्लॉक्स वगैरह है, टीएमपी, एसएमएक्स वगैरह काम नहीं कर रहे, तो उस वक्त आप सेफिक्सिम भी पेशेंट को दे सकते हैं बैक्टीरियल इन्फेक्शन को कम करने के लिए। इवन जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक के होने वाले जो इन्फेक्शन है, कि जिसके अंदर आपके नज़ल कैविटी के अंदर सॉरनेस वगैरह हुआ है, फेरिंग्स है, लैरिंग्स, थ्रॉट के अंदर सॉरनेस वगैरह है, इन्फ्लेमेशन है वहाँ पे, as well as lower respiratory tract के अंदर भी समझो कि जो प्राइमरी ब्रोंकाई ट्रैकिया वगैरह के अंदर इन्फ्लेमेशन है, सूजन वगैरह है, तो उसको भी ट्रीट करने के लिए सेफिक्साइम जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। अब अच्छे से समझते हैं सेफिक्सिम्स के टैबलेट्स के बारे में। तो टैबलेट जो है वो यूजुअली आपको 200 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में ही मिलेंगे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सेफिक्सिम के टैबलेट 200 मिलीग्राम के जो सिप्ला का आप प्रोडक्ट देख सकते हैं। तो adult and children older than 12 years of age and weighing more than 50 kilograms, यहाँ पे एक कंडीशन है कि टैबलेट किस तरह से यूज़ करनी है। तो चिल्ड्रन या फिर एडल्ट पर्सन के जिनका एज 12 इयर्स या फिर उससे ज़्यादा है, मतलब कि 12 साल या फिर उससे ज़्यादा एज के पेशेंट और उनका वेट 50 किलोग्राम या फिर उससे ज़्यादा है, तो ऐसे लोगों के लिए जो डोज है वो रहता है 400 मिलीग्राम वंस अ डे। दिन में आप उनको ज़्यादा से ज़्यादा 400 मिलीग्राम जितना डोज जो है वो दे सकते हैं। तो एक टैबलेट समझो कि आप मॉर्निंग में देते हैं, एक टैबलेट पेशेंट रात को लेता है, तो 12 आवर्स के टाइम इंटरवल पे ये 200 मिलीग्राम के टैबलेट ले सकता है कि 200 hundred M G every 12 hours. कि एक समझो कि आप सुबह खाना खाने के बाद समझो कि 12 बजे के आसपास लेते हैं, तो दूसरी टैबलेट जो है वो आपको रात को लेनी चाहिए। तो 200 hundred M G every 12 hours कि 12 घंटे का टाइम इंटरवल रहे दोनों टैबलेट्स के बीच में, उस तरह से आपको शेड्यूल सेटअप करके मेडिसिन्स लेनी चाहिए। कि सुबह समझो कि ब्रेकफास्ट करके आप 10 बजे लेते हैं तो फिर रात को एग्जैक्ट 12 घंटे के बाद रात को 10 बजे के आसपास आप ये टैबलेट लें, तो उस तरह से ये टैबलेट्स ली जाती है। तो उससे मेन ये है कि ओवरडोज नहीं होना चाहिए कि आपको दिन में दो ही टैबलेट लेनी है अगर सेफेक्साइम के लेते हो। और दूसरी कंडीशन ये है कि दोनों टैबलेट्स के बीच में ट्वेल्व आवर्स का मिनिमम गैप होना चाहिए कि एक टैबलेट आपने जिस टाइम पे ली है उसे दूसरे टैबलेट के बीच में जो टाइम लिमिट का जो टाइम का जो गैप होना चाहिए वो होना चाहिए एटलीस्ट ट्वेल्व आवर। तो ये खास ध्यान रखिए यहाँ पे सेफिक्सिम्स टैबलेट्स को किसी भी पर्सन को प्रिस्क्राइब करते समय तो जो फार्मासिस्ट हैं उनको खास एडवाइस करके ही ये मेडिसिन देने चाहिए। और अगर समझो कि एक टैबलेट से ही पेशेंट को फ़र्क पड़ रहा है कि दिन में समझो कि सिर्फ एक ही टैबलेट ले रहा है तो भी इनफ रहता है। कई बार कि समझो कि सिम्टम्स इतने ज़्यादा ख़राब नहीं है तो उस वक्त सिर्फ एक टैबलेट से भी उसके ट्रीटमेंट कर सकते हैं। फिर बात करें चिल्ड्रंस के लिए तो childrens six month to twelve years कि छः महीने से लेकर ट्वेल्व ईयर्स की एज के जो चिल्ड्रंस होते हैं उनके लिए चार से लेकर आठ मिलीग्राम पर केजी, ये खास कंडीशन है कि समझो कि किसी बच्चे का वेट समझो कि दस किलोग्राम है तो उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा आप 400 मिलीग्राम जितना डोज जो है वो उसको दे सकते हैं। या फिर प्रॉपर पीडियाट्रिशियन डॉक्टर्स के एडवाइस के अकॉर्डिंग टू समझे कि उसको एट एम जी आप दे सकते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा 80 मिलीग्राम जितना डोज जो है वो आप उसको डिलीवर करेंगे। तो वो खास ध्यान रखना होता है कि प्रॉपर जो वेट के अकॉर्डिंग टू और एज के अकॉर्डिंग टू जो डोज है वो नक्की किया जाता है छोटे बच्चों के लिए। तो उसके लिए जो सस्पेंशन अवेलेबल होता है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सेफिक्सिम के ओरल सस्पेंशन है कि फॉर पीडियाट्रिक यूज़ ओनली। तो चिल्ड्रन सिक्स मंथ और ट्वेल्व ईयर्स ऑफ एज कि जैसे अभी हमने बात की चार से लेकर आठ milligram per kilogram of body weight and dose will be as per the direction of the physician and paediatrics doctor कि जो पीडियाट्रिक डॉक्टर्स होते हैं, फिजिशियन होते हैं, उनके डायरेक्शन के अकॉर्डिंग यूज़ करें। टेक विथ और without food, shake well before use. ये खास ज़रूरी है कि आप ये जो प्रिपरेशन सस्पेंशन होती है उसको यूज़ करने से पहले अच्छे से सेक करें, मतलब कि इसकी ये जो बॉटल होती है उसको आपको अच्छे से सेक करना है and use the measuring device that comes with cefixime oral suspension. तो उसके साथ हम देखते हैं कि ऊपर ये एक कैप जैसा आता है, तो वो कैप एक टाइप की मेजरिंग डिवाइस होती है कि जिससे आप जो है वो प्रॉपर एग्जैक्ट डोज मेज़र करके जो है वो पेशेंट को दे सकते हैं। तो ये हो गया उसका सस्पेंशन। अब समझो उसकी मैकेनिज्म तो किस तरह से काम करता है। तो जैसे दूसरे बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक्स काम करते हैं, जैसे कि सेल वॉल सिंथेसिस का इनहिबिशन करना, लाइक वेनाकोमाइसिन है, बेसिट्रासिन है, पेनिसिलिन वगैरह है, साइक्लोसेरिन, सेफामाइसिन, उसी तरह से सेफालोस्पोरिन भी बैक्टीरिया के सेल वॉल सिंथेसिस को इनहिबिट करता है। किस तरह से करता है तो वो बाइंड होता है to specific penicillin binding protein कि जिसको हम PBPS लिखते हैं कि P for penicillin, B for binding and P for protein. तो पेनिसिलिन बाइंडिंग जो प्रोटीन्स होते हैं उसके साथ ये जो है वो बाइंड होता है और वो क्या करता है, बैक्टीरिया की जो सेल वॉल सिंथेसिस की जो प्रोसेस है और उसमें भी जो थर्ड स्टेज है कि थर्ड और जो आखिरी स्टेज होता है बैक्टीरिया के सेल वॉल सिंथेसिस का, उसको जो है वो करता है inhibit. Inhibit the third and last stage of bacterial cell wall synthesis. अगर किसी बैक्टीरिया के सेल वॉल का अच्छे से सिंथेसिस नहीं होगा तो वो बैक्टीरिया जो है वो सर्वाइव नहीं कर पाएगा, because आप यहाँ पे देखो ये बैक्टीरिया के अंदर डीएनए है, उसका रेप्लिकेशन समझो हो रहा है, रिबोसोम्स है, जेनेटिक मटेरियल है उसका, और ये रहा उसके आसपास ही उसका सेल वॉल। अगर समझो कि सेल वॉल ही ब्रेक हो जाती है या फिर सेल वॉल का ही सिंथेसिस नहीं होता तो कोई भी बैक्टीरिया सर्वाइव नहीं कर पाएगा और आगे जाके उसकी ग्रोथ इनहिबिट हो जाएगी, बैक्टीरिया किल हो जाएगा। तो इस तरह से यह सेफिक्सिम काम करती है। अब जरूरी है उसके साइड इफ़ेक्ट्स को समझना। तो उसके कारण होता है स्टमक अपसेट या फिर स्टमक पेन होते हैं, डायरिया होता है, नोजिया मतलब कि जी घबराना या फिर जो जी मचलना हम कहते हैं, वॉमिटिंग भी हो सकती है। उसके बाद कॉन्स्टिपेशन होता है कुछ केसेस के अंदर, कुछ लोगों को एपेटाइट कम हो जाती है, लॉस ऑफ एपेटाइट कि जिसको हम मेडिकल टर्म्स के अंदर एनोरेक्सिया कहते हैं, गैस हो सकता है, हेडेक हो सकता है, डिजीनेस, एंजाइटी मतलब कि चिंता होना, ड्रॉसीनेस होना, इंक्रीज नाइट टाइम यूरिनेशन कि रात के समय जो यूरिनेशन की जो फ्रीक्वेंसी है वो इंक्रीज करवा सकता है, रनी नोज हो सकता है, सोर थ्रोट इन ओवरडोज कि सोर थ्रोट के ट्रीटमेंट में तो हम उसको यूज़ करते हैं बट ओवरडोज में ले लिया तो वो कंडीशन और ज़्यादा ख़राब करेगा, तो वो खास ध्यान रखिए कि उसका ओवरडोज नहीं करना है, जो हमने अभी बात की उसी तरह से प्रॉपर डोज लेना है। फिर कफ हो सकता है एक्सेसिव यूज़ के कारण या फिर वजाइनल ईचिंग और डिस्चार्ज हो सकता है सेफिक्सिम्स के साइड इफ़ेक्ट्स के कारण। तो ये थे उसके कुछ कॉमन SIDE EFFECT. कॉन्ट्राइंडिकेशन समझे तो सेफालोस्पोरिन हाइपर सेंसिटिविटी और सेफामाइसिन हाइपर सेंसिटिविटी कि जो सेफालोस्पोरिन जो क्लास के मेडिकेशन है उसकी समझो कि आपको हाइपर सेंसिटिविटी है, उसके कारण आपको समझो कि एनाफाइलैक्सिस जैसा होता है, जैसे कि कंफ्यूजन होना, headache, loss of consciousness, swollen eyes, आँखों में सूजन आ जाना, लिप्स और टंग वगैरह के अंदर सूजन देखने को मिलना, हार्ट बीट आपके इंक्रीज हो जाते हैं, एब्डोमिनल पेन होता है या फिर वॉमिटिंग होती है, हाइव्स होते हैं आपके स्किन्स के ऊपर, वीजिंग होती है, कफ और डिफ़िकल्टी इन गेटिंग एयर। ऐसे समझो कि कॉम्प्लिकेशंस होते हैं पेशेंट को सेफालोस्पोरिन के कोई भी मेडिकेशंस लेने के बाद, तो तुरंत ये ट्रीटमेंट जो है वो रोक देनी चाहिए। And cefixime should be use with precautions और avoid in patient with hypersensitivity to penicillin, because ये मेडिसिन के भी जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है वो पेनिसिलिन की तरह ही है। तो अगर कोई पेशेंट को पेनिसिलिन से हाइपर सेंसिटिविटी है तो उनको भी आपको सेफिक्सिम नहीं देनी चाहिए, because दोनों का जो मैकेनिज्म है वो सेम है कि जैसे बीटा लैक्टम्स काम करते हैं उसी तरह से सेफिक्सिम भी अपना काम करती है। अब उसके वार्निंग्स आप देखोगे तो आपको पता चलेगा, तो do not take the cefixime if you are allergic to cefixime और to similar antibiotics such as Ceftin, Cefzil, Keflex, Omnicef और अदर के जितने भी सेफालोस्पोरिन या फिर सेफिक्सिम्स के अलग-अलग ब्रांड हैं वो सभी ब्रांड्स के समझो कि आपको एलर्जी है तो यूज़ ना करें गलती से भी। It is a prescription based medication and it is an antibiotic medicine, so don't do self medication. जैसे हमने आगे भी वार्निंग्स आपको बता दी कि ये एक एंटीबायोटिक है तो उसका सेल्फ मेडिकेशन तो आपको नहीं करना है, तो don't do self medication, do और या फिर सेल्फ मेडिकेशन को ना करें। You can see the red line on its packaging, कि आगे भी मैंने आपको समझाया कि ये जो रेड लाइन होती है उसका मतलब ये होता है कि सेल्फ मेडिकेशन नहीं करना है, प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड रहते हैं। दूसरे कुछ उसके वार्निंग्स देखे तो do not take the cefixime if you have, पहला कंडीशन समझिए कि आपको सीवियर स्टमक पेन है, कि भले आपको सोर थ्रोट जैसा तो है, टॉन्सिलाइटिस है, बट साथों साथ स्टमक में पेन हो रहा है, डायरिया भी है और वाटर और ब्लडी डायरिया की जिसको हम डिसेंट्री भी कई बार कहते हैं, तो ऐसी कंडीशन है तो सेफिक्सिम ना ले, उससे आपकी कंडीशन और ज़्यादा ख़राब हो सकती है। दूसरा कंडीशन आपको जॉन्डिस है कि जिसके अंदर हम देखते हैं कि yellowing of skin and eyes, तो जो जॉन्डिस के पेशेंट है उनको भी ये सेफिक्सिम जो है वो अवॉइड करनी चाहिए। उनसे अगर सेफिक्सिम लेते हैं जॉन्डिस में तो उनकी कंडीशन और ज़्यादा ख़राब होगी। उसी तरह से पेल और येलो भी स्किन है आपकी, डार्क कलर यूरिन आ रहा है, कंफ्यूजन जैसा है माइंड के अंदर और वीकनेस वगैरह है आपकी बॉडी के अंदर, तो उस वक्त भी ये सेफिक्सिम एंटीबायोटिक को अवॉइड करें। अगर आपको कन्वल्जन्स जैसा हो रहा है, सीजर्स डेवलप होते हैं आपकी बॉडी के अंदर, तो भी सेफिक्सिम को अवॉइड करें। एलर्जी है सेफिक्सिम की तो भी यूज़ ना करें। एंड हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है सेफिक्सिम लेने के बाद। तो इस तरह से कोई भी मेडिसिन की आप प्रॉपर इन्फॉर्मेशन लेते तो आपको पता चलता है कि कौन सी कंडीशन में उसको USE करते हैं और कौन सी कंडीशन में USE नहीं करते। तो कॉन्ट्रा इंडिकेशन वार्निंग सबसे पहले किसी भी मेडिकेशंस के जानने चाहिए कि बेसिक USE तो आपको चलो पता है, बट ज़रूरी है कि वो बेसिक USE को कहाँ पे अप्लाई करें कि अगर समझो कि आपको वो सिम्टम्स है बट सामने ये सब कंडीशन है तो सेफिक्सिम के बदले आप दूसरे मेडिसिन या फिर दूसरे एंटीबायोटिक प्रीफर कर सकते हैं। तो ये था special lecture about the cefixime. Thank you for attending this lecture. Get the lectures note on PharmaRocks app, access करिए study material, test series, video lecture PharmaRocks के ऐप ऊपर ज्वाइन करते सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, ये वाला व्हाट्सएप HELPLINE नंबर है। Thank you for watching. Access करिए STUDY MATERIAL, TEST SERIES और VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर से। iPhone यूज़र है तो ऐप स्टोर पर से डाउनलोड करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। So good luck and all the best.